I welcome you here. Uh, it is the first chapter snapshot का class 11 the summer of the beautiful white horse. Student इस chapter के जो भी शॉर्ट क्वेश्चन हैं हम अपलोड कर चुके हैं। साथ ही साथ इस chapter का जो भावार्थ है वो हिंदी में हमारे चैनल पर अपलोड है। और इसका जो long question देख रहे हैं, long question जो ये पहला है ये भी हम करा चुके हैं। आ, और सभी वीडियो का लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं, प्लेलिस्ट का अपना पूरा लिंक, और उसको जा कर के चेक करें और उस वीडियो को खोजें, सर्च करें और सारे प्रश्नों को लिख लें और नोट कर लें और परीक्षा की तैयारी करें। स्टूडेंट साथ ही साथ जो लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ये क्वेश्चन नंबर सेकंड हम लोग इस chapter में चेक करने जा रहे हैं इस वीडियो के अंतर्गत। देखें सेकंड क्वेश्चन है long question, what impression do you from of cousin Murad. जो चचेरा भाई मुराद था आ, उससे आप किस प्रकार से प्रभावित होते हैं, इंप्रेशन होते हैं, तो इसका जिक्र करना है। Look it. So Murad was a cousins of Aram. जो मुराद था वो चचेरा भाई था अरम का। And he belongs to the Garoghlanian family. तो वह एक गरोघलेनियन फैमिली से संबंधित था जो मुराद था। His tribe was poor, और उसका जो कबीला था वो काफ़ी गरीब था, पुअर था। And their family was poor yet, उसका पूरा परिवार ही गरीब था मुराद का। Poor yet famous for honesty, फिर भी एट माने फिर भी गरीब के साथ, गरीब तो था ही लेकिन फिर भी काफ़ी ईमानदार होता था, ईमानदार था मुराद का जो फैमिली है। मुराद वाज क्रेजी, मुराद बड़ी ही उन्मत्त व्यक्ति था, ये सनकी टाइप का था, क्रेजी था, पागल टाइप का। Cousin Murad enjoyed being alive more than anybody else. जो चचेरा भाई मुराद था वह आनंद लेना चाहता था अपने जीवन का किसी अन्य व्यक्ति से ज़्यादा कहीं। ठीक। Cousin Murad loved horse riding, और उसको बड़ी शौक था घुड़सवारी करने का, तो बहुत ज़्यादा शौक था कजिन मुराद को। Murad improved the wildness of the horse, और जो जो घोड़ा था उस घोड़े में थोड़ा सा जंगलीपन था, पालतू वो था नहीं, तो उसको उसमें सुधार भी किया, इम्प्रूव्ड किया, सुधार किया, उस घोड़े को पालतू बनाया। Murad also knew with way dogs. मुराद जो था वो डागों के यानी कि जो कुत्ते थे उनके तौर तरीकों को भी जानता था। ठीक, कुत्तों के भी बारे में वो जानता था कैसे कुत्ते माने जाते हैं, कैसे पालतू बनाए जाते हैं। When Murad was parting the horse he put his arms round the horse and pressed his nose into the horse's nose. देखे यहाँ उसके प्यार को बताया जा रहा है, मुराद किस प्रकार से वो जानवर जो घोड़ा था क्या उसके करीबी था। When Murad was parting the horse, जब मुराद उस घोड़े को वापस लौटा दिया था, लौटा रहा था और उससे अलविदा हो रहा था, पार्टिंग हो रहा था, अलविदा हो रहा था उस घोड़े से, तो he put his arm round his the horse, तो अपनी बाहों को, अपनी भुजाओं को उस घोड़े के आसपास रखता है एंड प्रेस्ड his nose, और अपने थुथुन यानी नाक को उस घोड़े के नाक से लगा देता है। यहाँ पर एक प्यार का इजहार करता है, कितना लाइक करता था जो मुराद था घोड़े को। So in the end we can tell that Murad was Murad was belong to the honest family. अतः हम कह सकते हैं तो गत्वा जो मुराद था उसका जो आ, वो काफ़ी ईमानदार परिवार से संबंधित था। Thus he return the horse, इस प्रकार से thus he return the horse, इस प्रकार से उस घोड़े को वह रिटर्न कर दिया स्टूडेंट। तो इस क्वेश्चन को रिपीट कर लें, it is also important question. So thank you student.